अलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज के दिन बैंक निफ्टी में एक काफी अच्छा मूब दिया लगवग 1000 प्रेंट का बैंक निफ्टी हमारा जो हे सपोर्ट लेविल के असपास था यहां से हमें एक पूलबेक टो एक्सपेक्टेट था और जो इतना बड़ा मूव जो बैंक निफ्टी ने किया है वह हमारा एक्सपेक्टेट नहीं था तो अभी जो हमारा अकल के लिए क्या ट्रेट प्लान होना चाहिए आईए देखते हैं यहां पर यह देखें हम तो बैंक निफ्टी की जो हमारी जो क्लोजिंग यह अभी वह 42,630 के आसपास है और जो इसका रेसिस्टेंट है भी हमारे पास ने अरली 43,000 के पास हमारा साइकलोजी का लेवल है और डाउनसाइड में हम यह देखें तो यहां पर यह आया यहां पर बैंक निफ्टी ने थोड़ा टाइम स्पेंड किया और उसके बाद सेवेर को ब्रेक बेक आउट किया और इसको वापिस टेस्ट करके फिर ऊपर के व हमें बैंक निफ्टी में हमें घूंता हुआ नजर आने वाला है तो हम कल यहां पर स्टैंगल य्त कप्रस्क्षिख वायभिव पिजिए अगर बैंक निफ्टी हमारा बैंग नितर्फ अउता है तो यह हमारा एक रशीट लेवल है इसके पास हम कोई नेगेटीवुु पें को मिल सकता है और हमें bank nifty में कोई भी buying trade हम तभी लेंगे जब हमें इस level के ऊपर closing मिल जाएगी 15 minute time frame में और selling trade तभी लेंगे जब हमें 15 minute time frame में इस level के नीचे 42200 के नीचे हमें closing मिल जाएगी तो उसके बाद ही हम sell trade प्रिंशेट करेंगे नई तो यहां पर हम strangle और straddle के लिए यहां पर play करने वाले अब हम nifty को चेक करें लेते हैं nifty भी हमारा support level के आसपास था और यहां पर देखें तो हम एक nifty में भी अच्छा move दिखा पर nifty जो हमारा level है हमारा gap को fill किया और उस level के आसपास से बापस वहां से हमें एक छोटा सा fall देखने को मिला और जो इसकी closing है वह हमें अभी 18,000 के ऊपर मिलीए तो कल के लिए हमारा जो nifty के लिए जो हमारा ऊपर resistant का का काम करेंगा यह स्वहिंगे यहां से मार्केट तर्ण हुगा अप्रोक्सिमेट 18,100 के पास हमें resistant देखने को मिलने वाला है और जो हमारा downside में हम देखें तो यह जो 17,800 के पास ही है तो यहां भी हमें अपसाइड अगर हमें कोई प्लान करना है तो इस लेविल के उपर हमें 15 मिर्ट टाइम फ्रेम में कोई closing मिलती है तो यहां पर हम upside के लिए प्लान कर सकते हैं otherwise यहां भी अगर gap up open होता है तो market जो है यहां पर हम resistant लेविल के असपास sell कर सकते हैं अगर gap up open होता है तो कोई भी negative candle देखकर जिसका target हमारा closing price है अभी इस लेविल के आसपास तक होना चाहिए जो आज का closing price है और कल अगर market gap down होता है तो यह जो level है और यह जो हमारा नीचे की और हमारा यह जो swing ही recently इसके बीच में back nifty हमारा trade करता हुगा कल नजर आएगा तो मिलते है नेक्स वीडियो में like and subscribe my channel झाल